हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका चैनल technical blog में। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जो मैंने कट ऑफ बताई थी उस पर बहुत सारे लोगों की क्वेरी आ रही थी और यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया है और यहाँ पर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के बारे में भी चर्चा करूँगा, उनकी कट ऑफ पर भी काफ़ी सारे लोगों ने उसमें भी कमेंट आया। मुझे ज़्यादा कमेंट तो नहीं मिले उनके मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के, लेकिन जो मिले हैं उस पर मैं बताऊँगा। और आपको मैं बताऊँगा कि फाइनल रिजल्ट कब आएगा जो 2018 का है और 2019 का टीयर वन का जो अभी एग्जाम जो आंसर की आई है दो दिन पहले, तो इसका रिजल्ट कब आएगा, तो इस पर मैं बताऊंगा कि क्या कैसे है, सब कुछ मैं बताने वाला वीडियो में पूरा बने रहना। तो पहला क्वेश्चन पूछा है राजशेखर जी ने, राजशेखर चटर्जी जी हैं, ये पूछते हैं कि सर एक उनतीस को फर्स्ट शिफ्ट अक्टूबर को एग्ज़ाम था, जनरल है सिविल एनी चांस। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप 105 नंबर पा रहे हैं अगर फर्स्ट शिफ्ट में है तो चांसेस तो कम है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन इतना ज़्यादा तो आपको नहीं मिलने वाला है, लेकिन फिर भी मैं भी अगर आपकी एक्यूरेसी ठीक ठाक होगी तो ये कट ऑफ पर डिपेंड करेगा। हो सकता है कट ऑफ थोड़ी बहुत डिक्रीज हो जाए, 120 हो जाए, या आपके नंबर थोड़े बहुत क्वेश्चन गलत हैं। मैंने देखा था कि तीन चार क्वेश्चन मैं खुद देख रहा था, चेक कर रहा था उस समय, तो गलत हो गए। तीस के फर्स्ट शिफ्ट में लगभग पचास क्वेश्चन ही देखे थे, तो उसमें लगभग तीन क्वेश्चन गलत, दो क्वेश्चन गलत थे, एक का तो ऑप्शन ही कोई नहीं मैच कर रहा। तो ये चारी सारी चीज़ें हैं, अगर उसमें आएगा तो हो सकता है नंबर बढ़ जाए। दूसरा सवाल, मतलब कि पैंतीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन कुछ भी दीपक सिंह कह रहे हैं, तो भैया देखो आप रिजल्ट आएगा आप देख लेना, मैं इस पर चर्चा नहीं करने वाला हूं। मैंने आपका प्रूफ भी दिखाया था, सीजीएल में लगभग 45 नंबर तक नॉर्मलाइजेशन हुआ है, तो 200 नंबरों का इसमें भी पेपर होता है, इसमें भी पेपर होता है। और आपने पेपर का लेवल देखा होगा, नहीं देखा है तो आंसर किया गया है, किसी ले लीजिएगा, जाके देख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट कमेंट है तीस सेकंड शिफ्ट बयासी ओबीसी सिविल एनी चांस। तो गजेंद्र यादव जी का ये सवाल है और इन्होंने पूछा है कि बयासी क्वेश्चन बन रहे हैं, सिविल के कैंडिडेट हैं, तो मैं भी मुश्किल है, लेकिन फिर भी अगर इसमें क्वेश्चन गलत होंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन अगर गलत होंगे तो हो सकता है उसमें बढ़ जाए, लेकिन अगर क्वेश्चन के आंसर गलत होंगे तो वो नंबर सभी के बढ़ेंगे, तो पॉसिबिलिटी कम है, तो इसलिए मैं भी हो भी सकता है, लेकिन इतना नंबर तो मुझे नहीं लगता। अगर थर्टी भी आपके बढ़ेंगे तो लगभग 112 नंबर हो रहे हैं, जो कि बहुत ही मुश्किल है। तो यहाँ पर और लोगों के मैं कमेंट लिए हूँ लिया हूँ। उनतीस फर्स्ट शिफ्ट सुम, सुमित कुमार जी कह रहे हैं उनतीस फर्स्ट शिफ्ट है, जनरल है, रॉ मार्क्स, तो आप बिल्कुल तैयारी करिए, आपको तैयारी करनी चाहिए। उसके बाद लक्ष्य जी पूछते हैं कि नब्बे दशमलव पाँच नंबर है सेकंड शिफ्ट, आप बिल्कुल तैयारी शुरू कर दीजिए, आप बिल्कुल तैयारी शुरू कर दीजिए, आपको मतलब आपका पूरा पूरा चांस है, आप मेंस का एग्जाम देने वाले हैं अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं। सर सिविल था मतलब तीस को है सेकंड शिफ्ट, एसटी अगर हाँ अगर आप एसटी हैं, अगर 71 बन रहा है तो बिल्कुल आप तैयारी शुरू कर दीजिए, आप मेंस का एग्ज़ाम दे सकते हैं। पॉसिबल ये है कि आप अगर 30 नंबर भी बढ़ेंगे तो 100 लगभग 102 103 के आसपास आपके स्कोर बन जाएंगे, तो आप आसानी से मेंस का एग्ज़ाम दे सकते हैं। उसके बाद सुनील राठौर जी ने कहा है कि 80 मार्क्स है, वो भी सी सेकंड शिफ्ट लेनी चांस तो बहुत मुश्किल है, नहीं मुझे नहीं लगता कि हो सकता है। मैं भी अगर क्वेश्चन वही मैं बता रहा हूँ, अगर आपके थर्टी मार्क बढ़ेंगे तब भी आपका 110 होगा, तो कभी मतलब मुश्किल ही है, नहीं हो पाएगा। पंचानवे ओबीसी फर्स्ट शिफ्ट नहीं मुश्किल है, ओबीसी है पंचानवे है तो मुश्किल है। उसके बाद सर बानवे एसटी कैटेगरी, हाँ बिल्कुल अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप बिल्कुल तैयारी करनी चाहिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद आशीष गुप्ता जी पूछते हैं 131 मैकेनिकल है तो आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर मैकेनिकल की मैं बात करूं तो अगर 145, 140 प्लस जो भी हैं उन्हें तैयारी शुरू कर देना चाहिए। जिनके भी इतने मार्क आ रहे हैं इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में 145 जनरल कैटेगरी के, वो 145 अगर पा रहे हैं तो उन्हें तैयारी शुरू कर। और लोगों का डाटा एग्जैक्ट तो मेरे पास नहीं आया है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ये नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है, मैं रॉ मार्क्स नहीं बता रहा हूँ। रॉ मार्क्स में मैंने पिछली बार एक लड़के का देखा था 119 था, उसका बढ़ के एक सौ इक्यावन नंबर हो गया था और उसका स्क्रीनशॉट मेरे पास था, मैं ढूंढूंगा, अगर मिल जाएगा तो आपको दिखा दूंगा। ये रियल है भाई, नंबर बहुत ज़्यादा बढ़े थे मैकेनिकल में, तो वही सिविल का भी पेपर उसी टाइप का है, तो 45 नंबर बहुत बड़ी चीज़ नहीं हो, 30 नंबर बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती, इससे ज़्यादा भी बढ़ सकते हैं, ये एक्यूरेसी पर डिपेंड करेगा। उसके बाद नब्बे marks general cut off seriously sir, हाँ बिल्कुल भैया, अगर नब्बे आपके बनना है तो आप तैयारी मेंस की शुरू कर दीजिए। उसके बाद तरुण जी कहते हैं चौरानवे सर ओबीसी चांस है क्या? अगर आप सेकंड शिफ्ट में हैं, वो तीस की सेकंड शिफ्ट है तो बिल्कुल चांस है, आप तैयारी शुरू कर दीजिए। एक सौ चौवालीस दशमलव सात पाँच जनरल मैकेनिकल, बिल्कुल भैया आप तैयारी शुरू कर दीजिए ओम अग्रहरी जी, क्योंकि एक सौ चौवालीस दशमलव सात पाँच बहुत नंबर होते हैं, हो सकता है नॉर्मलाइज हो के और नंबर भी बढ़ जाएँ, कुछ क्वेश्चन में जो है कंप्लेन होगी तो नंबर आपके बढ़ेंगे ही, में भी घटेंगे तो नहीं, तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए। एक सौ चौवालीस डेढ़ सौ नंबर बहुत होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कि एक सौ सत्रह दशमलव बिल्कुल आप शुरू कर सकते हैं, किसी भी शिफ्ट में अगर आपके एक सौ सत्रह बन रहे हैं तो उदयवीर जी आप तैयारी शुरू कर दीजिए। उसके बाद अट्ठानवे सिविल मतलब एस सी हैं तो हाँ आप तैयारी शुरू कर दीजिए, हो सकता है मे बी दस नंबर आठ दस नंबर के नॉर्मलाइजेशन हो जाए, दो तीन नंबर आपको वैसे भी मिल जाएगा, तो चांसेस है आप तैयारी शुरू कर दीजिए। मॉर्निंग शिफ्ट है लेकिन फिर भी आप तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद भाई मैं बता रहा हूँ आपको फ़ायदा ही होगा, क्योंकि आज नहीं तो कल आप मेंस देने वाले हैं, आपकी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है, थोड़े नंबर से आप चूक जाएंगे तो आप मेंस देंगे और न्यूमेरिकल लगाएंगे तो आपकी क्लियरिटी और अच्छी होगी। चौरानवे तीस अक्टूबर सेकंड ई बी एस बिल्कुल आप तैयारी शुरू कर दीजिए। जनरल हाँ आप भी शुरू कर दीजिए, क्योंकि तिरानवे मैंने बताया है कि अगर नब्बे आपके बन रहे हैं तो जनरल से हैं तीस की सेकंड शिफ्ट तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अट्ठानवे सिविल थर्ड शिफ्ट है, मॉर्निंग शिफ्ट क्या चांस है? हाँ बिल्कुल चांस है, आप तैयारी शुरू कर दीजिए मनीष जी। उसके बाद संदीप पटेल जी कहते हैं कि एक सौ नौ दशमलव दो पाँच है मैकेनिकल अट्ठाईस अक्टूबर, तो चांस कम है, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि अगर आपका पेपर हार्ड होगा तो नंबर डेफिनेटली आपके बढ़ने वाले हैं अच्छे खासे। उसके बाद इलेक्ट्रिकल एक सौ एक एस सी एनी कैटेगरी बहुत मुश्किल है भाई, मे भी आपकी किस्मत अच्छी होगी, नहीं तो बहुत मुश्किल है, आप तैयारी करते रहिए। लेकिन सर मेरे तीस फर्स्ट में सत्तानवे हैं, कुछ हो सकता है। अगर तीस फर्स्ट में सत्तानवे हैं, आपने कैटेगरी नहीं बताई है तो मैं यहाँ पर कुछ क्लियर नहीं कर पा रहा हूँ। अगर आप एस सी एस टी से हैं तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर ओ बी सी या जनरल ई वी एस से बिलोंग करते हैं तो भाई मुश्किल है थोड़ा। उसके बाद तीस फर्स्ट शिफ्ट सत्तानवे हैं, क्या हो सकता है? तो इसमें आपको मैं मतलब बता नहीं सकता, आपने कैटेगरी यहाँ नहीं बताई हुई है तो। उसके बाद समीर श्रीवास्तव जी कहते हैं ई वी एस एक सौ साठ रॉ मार्क्स हैं अट्ठाईस अक्टूबर सत्ताईस अक्टूबर में। भैया बिल्कुल आप तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि पिछली बार नॉर्मलाइज क्लास एक सौ इक्यावन गई थी आपके, तो एक सौ साठ आ रहे हैं, तो बहुत अच्छे नंबर हैं आपके, आप तैयारी बिल्कुल शुरू कर दीजिए। उसके बाद पूछा है शिवानी रावत जी ने, इन्होंने कहा है कि नब्बे अस्सी फर्स्ट शिफ्ट है, तो हाँ इस पर ये मुद्दा काफ़ी क्रिटिकल है, नब्बे पंचानवे के आसपास बहुत सारे लोगों के स्कोर आ रहे हैं तीस के फर्स्ट शिफ्ट में, तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर इसमें चार पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे गलत क्वेश्चन से, उसके बाद चार पाँच नंबर का अगर नॉर्मलाइजेशन होगा तो हो सकता है, लेकिन मुश्किल है। लेकिन आप तैयारी करते रहिए, क्योंकि इसमें नहीं तो मार्च वाले एसएससी में होगा, ज़्यादा टाइम उसमें भी नहीं है, दो तीन महीने बाद उसका भी एग्जाम होने वाला है। उसके बाद रिजल्ट की मैं बात करूं दोस्त, तो यहाँ पर आप देखेंगे एसएससी जेई ने कैलेंडर जारी कर दिया है, उनतीस बारह को ये कैलेंडर आया है, यानी उनतीस दिसंबर को कैलेंडर आया है। कैलेंडर आप देखेंगे तो आज ही के दिन ये कैलेंडर आया है। Junior engineer civil electrical mechanical का जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है वो ग्यारह जनवरी को आने वाला है। जो अब तक रिजल्ट नहीं आया था उसका रिजल्ट अब ग्यारह जनवरी को आने वाला है। उसके बाद जो स्टेज वन का जो परसों आंसर की है सत्ताईस को, उसका आप देखेंगे junior engineer civil mechanical electrical, इसका जो रिजल्ट है वो छब्बीस फरवरी को आएगा। मैंने आपको पहले ही बताया था, आप मेरा पुराना वीडियो देखेंगे, मैंने बताया था फरवरी के लास्ट वीक या मार्च के फर्स्ट वीक में इसका रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पर आप देखिए एसएससी ने एग्जैक्ट छब्बीस फरवरी कहा है, मैंने बीस फरवरी के बाद बताया था, बीस फरवरी के बाद ही आएगा। तो भाई मैं जो भी न्यूज़ देता हूँ ऑथेंटिक न्यूज़ देता हूँ, आपको प्रूफ भी बताता हूँ, कारण भी बताता हूँ कि आखिर ऐसा क्यों है, क्यों रिजल्ट मतलब इतनी लेट आएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट ज़रूर करिए, लाइक भी करिए यार। Okay, thank you.